हेलो एवरीवन, आप सभी का हमारे YouTube channel US virtual campus में स्वागत है। बच्चों, आज की इस वीडियो सेशन में हम लोग H.C. HARDWICK VOLUME 2 पर बात करेंगे और जिस चैप्टर पर बात करेंगे, जिस लेसन पर बात करेंगे, वो लेसन होगा 4। पिछले वीडियो सेशन में हम लोगों ने लेसन 3 पर बात किया था। आज की इस इंपॉर्टेंट वीडियो सेशन में आज हम लोग लेसन 4 को देखेंगे। इस लेसन 4 में काफी और काफी इंपॉर्टेंट वर्ड्स है। ये वर्ड्स आपको हर जगह, इंग्लिश का जो भी रूप है, वो रिटन इंग्लिश हो, वो स्पोकन इंग्लिश हो, वो जिस तरह का इंग्लिश हो, वो कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की इंग्लिश हो, हर तरह की इंग्लिश में ये सारे वर्ड्स आपको मिलने वाले हैं। देखिए, वर्ड की बहुत ज्यादा भूमिका होती है। वर्ड की भूमिका को आप डिनाई नहीं कर सकते हैं। और वर्ड का मतलब केवल एंटोनिम्स से सिनोनिम्स नहीं होता है, जो कि हम लोग आमतौर पर सोचते हैं। हम लोग ये सोचते हैं कि हम लोग वर्ड्स पढ़ेंगे तो एंटोनिम्स से सिनोनिम्स पकड़ में आएगा। वर्ड के अगर आपके पास अच्छे स्टॉक है तो ये पूरे अंग्रेजी को समझने में मदद करेगा। ये केवल एंटोनिम्स से सिनोनिम्स तक वर्ड आधारित, आ, मतलब यहीं तक सीमित नहीं है। इसका जो यू, यूज है ना, वो बहुत व्यापक यूज है। अगर आपके पास वर्ड्स अच्छे हैं तो एंटोनिम सिनोनिम्स तो आप पकड़ेंगे ही, प्लस आप इंग्लिश को भली भांति समझने में आप मतलब सक्षम होंगे। तो चलिए बिना समय गंवाए इस वीडियो सेशन की शुरुआत करते हैं पहला वर्ड अफेक्ट से। हम लोग देखेंगे पहला वर्ड हमारा अफेक्ट क्या है। देखिए, अफेक्ट के दो अर्थ हैं। एक अफेक्ट का अर्थ है प्रभावित करना और एक अफेक्ट का अर्थ होता है ढोंग करना, दिखावा करना। अफेक्ट के दो अर्थ है। चलिए इसका पहला अर्थ पहले लेते हैं, पहले इसका सिनोनिम्स लेते हैं। तो पहला सिनोनिम्स क्या कहता है? दिखावा करना, ढोंग करना। और इसका एक अर्थ है प्रभावित करना। चलिए प्रभावित करने वाला ही पहले ले लेते हैं। तो इन्फ्लुएंस, इन्फ्लुएंस, और इसके लिए एक बढ़िया फ्रेजल वर्ब है बियर अपॉन, ठीक है ना, एक्ट ऑन। ये सबका मतलब क्या होता है? प्रभावित करना, असर करना, असर करना, <clears throat> प्रभावित करना, ये असर डालना आप ऐसे भी कह सकते हैं। चलिए अब हमको इसका नाउन चाहिए। देखिए वर्ड का फॉर्म हमें चेंज करना है। अफेक्ट एक पार्ट ऑफ स्पीच में वर्ब है, हमें इसके नाउन की जरूरत है। तो इसका नाउन क्या हो जाएगा? मतलब हमको अंग्रेजी का ना असर, हमें अंग्रेजी का ना प्रभाव, तो इसका जो नाउन फॉर्म हो जाएगा वो हो जाएगा इफेक्ट। अब हमें जैसा जरूरत है हम वैसा इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इफेक्ट एक नाउन भी है। हम आगे चल करके इफेक्ट का एक और अर्थ देखेंगे, एक नया अर्थ देखेंगे। पहले तो इफेक्ट समझ लेते हैं कि इफेक्ट एक नाउन है जिसका अर्थ हो जाएगा असर अथवा प्रभाव, जिसका अर्थ हो जाएगा असर अथवा प्रभाव। मतलब कहने का तात्पर्य क्या है कि अफेक्ट के दो अर्थ हैं। एक इसका अर्थ है असर करना, प्रभावित करना। एक अर्थ हम लोग और लेके चलेंगे, उसको देखेंगे। एक हमें कहना है कि टेलीविजन हमारे आंखों को प्रभावित करती है। चलिए हमको कहना है कि टेलीविजन हमारे आंखों को प्रभावित करती है, इसको कैसे कह सकते हैं? टीवी। चलिए प्रभावित करने के लिए हमारे पास बियर अपॉन है, एक्ट ऑन है, ये सारे वर्ड्स है।
लेकिन हम अफेक्ट को लेके चल रहे हैं, हम इस पर सेंटेंस बनाएंगे। कैसे इसको लिखा जा सकता है? Television affects, television affects our eyes, television हमारे आंखों को प्रभावित करती है। चलिए इसका हम लोग अर्थ बी देखते हैं, इसका बी अर्थ क्या है। चलिए तो इसका एक अर्थ और है, एक तो अर्थ हम लोग देख रहे हैं कि असर करना, प्रभावित करना। इसका जो दूसरा अर्थ है दिखावा करना, ढोंग करना। इस अफेक्ट का दूसरा अर्थ है ढोंग करना, दिखावा करना, ठीक है ना। चलिए ढोंग करना, दिखावा करना। चलिए अब दिखावा करने के लिए कितने वर्ड हमारे पास है, तो इसके लिए एक बढ़िया सा सिनोनिम्स है, है ना। आ, कभी आपने पढ़ा होगा वॉल्यूम वन में एक वर्ड है फेन। अगर आप फेन करते हैं तो आप दिखावा करते हैं। और एक बढ़िया सा और एक सिनोनिम से प्रिटेंड। प्रिटेंड का मतलब होता है दिखावा करना, ढोंग करना। अब इसका हमें नाउन चाहिए, हम चाहते हैं कि हम ढोंग का अंग्रेजी लिखें, हम दिखावा का केवल अंग्रेजी लिखें, उसमें करना नहीं जोड़े। तो इसका नाउन क्या हो जाएगा, इस अर्थ का जो नाउन हो जाएगा वो हो जाएगा अफेक्टेशन। इस अर्थ का जो नाउन हो जाएगा वो अफेक्टेशन। इसका मतलब हम ये कहना चाहते हैं, देखिए इसका मतलब हम क्या कहना चाहते हैं, पहले आप इसको समझिए। अफेक्ट एक वर्ब है, अब इसका दो नाउन, एक इसका नाउन है इफेक्ट, एक इसका नाउन है इफेक्ट और एक इसका नाउन है अफेक्टेशन। इससे हम क्या, हम दो नाउन प्राप्त किए, एक अफेक्ट से दो नाउन प्राप्त किए, एक इसका नाउन इफेक्ट है, एक इसका नाउन अफेक्टेशन है। तो इफेक्ट का हिंदी क्या हो जाएगा, असर, सरल भाषा में कहें तो असर। और अफेक्टेशन का हिंदी क्या हो जाएगा, तो इसका हिंदी हो जाएगा दिखावा या ढोंग। चलिए अब हमें जैसा जरूरत है सेंटेंस हम वैसा डील करेंगे। इस पर एक सेंटेंस देखा जाए, हमें कहना है वो एक सीधा साधा आदमी है, एकदम सीधा साधा आदमी है जिसमें कोई तरह का दिखावा नहीं है। कैसे लिखेंगे, he is a simple man, वह एक सीधा साधा आदमी है, he is a simple man, है ना, हैविंग नो, हैविंग नो, अब हमें नो के बाद नाउन की जरूरत है, तो नाउन इसका क्या है, हैविंग नो अफेक्टेशन। चलिए वह एक सीधा साधा आदमी है जिसमें किसी तरह का दिखावा नहीं है, he is a simple man having no affectation. चलिए वर्ड नंबर हम लोग टू की ओर मूव करते हैं, देखते हैं कि ये वर्ड नंबर हमारा वन रहा, वर्ड नंबर हम लोग टू की ओर आते हैं। चलिए देखते हैं वर्ड नंबर हमारा टू क्या है, एवर्सन। देखिए एवर्सन का मतलब क्या होता है, घृणा, है ना। इसका सिंपल अगर मतलब कहें तो एवर्सन का मतलब होता है घृणा। अब इसके लिए सिनोनिम्स क्या हो जाएंगे हमारे पास, तो डिसलाइक, देखते हैं घृणा के लिए हमारे पास कितने अच्छे वर्ड हैं, ठीक है ना। चलिए इसके बाद एक वर्ड एबहोरेंस, एबहोरेंस का मतलब घृणा। चलिए और भी हमारे पास वर्ड है ना, एबोमिनेशन, एबो एबोमिनेशन का अर्थ है घृणा। चलिए इसके बाद बहुत सारे वर्ड्स हैं, वर्ड्स की कमी नहीं है, है ना। इस कहने के घृणा माना, अगर हमें घृणा नफरत कहना है ना तो इसके लिए वर्ड्स की कमी नहीं है, वर्ड्स तो ढेरों सारे हैं, ठीक है ना। चलिए इसका हिंदी हो जाएगा घृणा नापसंद, इसका हिंदी हो जाएगा घृणा नापसंद। चलिए इसका एंटोनिम्स क्या हो जाएगा, चलिए अब इसका एंटोनिम्स हो जाएगा पसंद, लाइक, ठीक है ना, लाइकिंग और सिंपैथी। इसका जो एंटोनिम्स क्या हो जाएगा, लाइकिंग और सिंपैथी।
चलिए अब इसका हिंदी देखा जाए, लाइकिंग मतलब पसंद, घृणा का एंटो हो जाएगा पसंद, और एक नापसंद के लिए एक और भी आप कह सकते हैं सहानुभूति। अगर आप किसी को पसंद नहीं करते तो उसका उल्टा क्या होगा कि आप उसके प्रति सहानुभूति रखते हैं। चलिए हमको कहना है कि आ, कुछ व्यक्ति के आ, कुछ व्यक्ति के पास ना जानवरों से जबरदस्त घृणा होता है, हमको ऐसा कहना है, जानवर से घृणा वो रखते हैं। इसके लिए एक और बढ़िया साइनोनिम्स हम लिख देते हैं एंटीपैथी। बहुत ही टॉप क्लास का ये वर्ड है, ये बहुत ही टॉप क्लास का वर्ड है। कुछ लोगों को जानवरों से ना एवर्सन रहता है, हमको ऐसा कहना है। हम कैसे इसको लिख सकते हैं सेंटेंस के तौर पर, some people have, some people have, ठीक है ना, aversion to, some people have aversion to the pets, ठीक है ना। कुछ लोगों को जंग, पालतू जानवरों से ना वो जबरदस्त घृणा होती है। एक इंपॉर्टेंट बात यह मिस हो रहा है, एवर्सन एक वर्ड होगा जिसके साथ हम प्रीपोजिशन टू का यूज करेंगे, थोड़ा सा इसको समझना है। ये प्रीपोजिशन बहुत महत्व की चीज होते हैं। वर्ड तो आप सीख ही रहे हैं, प्रीपोजिशन भी साथ साथ आप लेके चलेंगे तो आपका दो, एक ही तरह एक ही क्लास में ना दोनों चीज अच्छे हो जाएंगे। देखिए इसमें आपको समझना, एंटीपैथी के साथ भी प्रीपोजिशन टू का प्रयोग करेंगे। ये दो जो है ना आपको सेट में बार बार मिलेंगे, ठीक है ना। आपको फिक्स प्रीपोजिशन के सेट में ना ये दोनों वर्ड आपको बार बार मिलेंगे। चलिए वर्ड नंबर हम लोग थ्री की ओर मूव करते हैं, देखते हैं कि हमारा थर्ड वर्ड क्या है। हमारा थर्ड वर्ड क्या है। चलिए थ्री वर्ड है हमारा, इसको पढ़ेंगे सैग्रीन, इसका उच्चारण करेंगे chagrin. Chagrin part of speech में नाउन है। देखिए सैग्रीन का मतलब क्या होता है ना, उसको कूढ़न कहिए। जैसे कि हम नहीं चाहते कि कोई व्यक्ति सफल हुआ, सफल हो जाएगा ना तो हमको कूढ़ अंदर से होगा। इस कूढ़न का अंग्रेजी, कूढ़न मतलब आप उसको समझिए निराशा, मेरे अंदर निराशा होगी वो काहे सफल हुआ, हम उसका सफलता देखना नहीं चाहते हैं। मान लीजिए कि कोई व्यक्ति है और वो सफल हो गया, लेकिन अब वो मेरा प्रतिद्वंदी है, आ, उस, उसका सफलता मेरे अंदर क्या पैदा करेगा, कूढ़न पैदा करेगा। इस कूढ़न का अंग्रेजी सैग्रीन, इसका उच्चारण करेंगे सैग्रीन। चलिए इसके सिनोनिम्स को थोड़ा सा देखा जाए, इसका सिनोनिम्स क्या है, तो इसका सिनोनिम्स है इरिटेशन, इरिटेशन, एग्जैस्परेशन, इरिटेशन, एग्जैस्परेशन, चलिए मोटिफिकेशन, है ना, ये इसके सारे सिनोनिम्स है। सरल भाषा में कहें तो इसका दो हिंदी इसके लिए हो जाएगा, एक हो जाएगा निराशा, अगर कूड़ा नहीं समझ में आते हैं तो निराशा समझिए, और एक आप इसको अगर शुद्ध अगर हिंदी चाहते तो कूढ़न समझिए। चलिए देखिए मुझे जैसे कि मैं इंग्लिश पढ़ाता हूं वो आप समझ रहे हैं, जीएस भी हम लोग लेके चलते हैं, लेकिन अगर कोई लड़का केवल मैथ बनाता है और इंग्लिश क्लास में पढ़ता ही नहीं है, इंग्लिश के क्लास में भी ना वो मैथ ही बनाता है, पढ़ने वाला है इंग्लिश लेकिन नहीं पढ़ता है, इंग्लिश के क्लास में बैठा मैथ बना रहा है, ये जानते हैं ये मेरे अंदर ना कूढ़न पैदा करता है, यार तुम क्यों ना इंग्लिश पर ध्यान देते हो, इंग्लिश के क्लास में कम से कम इंग्लिश तो पढ़ो। लेकिन बच्चे ऐसा नहीं करते हैं, वो पढ़ते लेकिन मैथ बनाते हैं।
तो कहने का मतलब है कि मेरे लिए एक घोर निराशा की बात है कि मेरे स्टूडेंट अंग्रेजी में कोई रुचि नहीं दिखाते हैं। हमको ऐसा कहना है, सेंटेंस के तौर पर कहना है कि मेरे लिए निराशाजनक बात है, कुढ़न की बात है कि मेरे स्टूडेंट अंग्रेजी में रुचि नहीं दिखलाते। चलिए इसको कैसे बनाएंगे, चलिए पहले इसके एंटोनिम्स थोड़ा सा देख लेते हैं। बात को आगे जाने से पहले इसका एंटोनिम्स देख लेते हैं। चलिए इसका एंटोनिम्स क्या होगा, ये तो हो गया कुढ़न, निराशा हो गया। अब इसका एंटोनिम्स होगा डिलाइट या प्लेजर, प्रसन्नता। यदि थोड़ा सा भी अंग्रेजी पढ़ ले तो मेरे लिए बहुत प्रसन्नता की बात होगी। चलिए इसका जो एंटो होगा वो डिलाइट या प्लेजर होगा, और इसका अगर हिंदी कहें तो इसका हिंदी हो जाएगा प्रसन्नता। चलिए अब हमको कहना है कि मेरे स्टूडेंट जो है वो आ, अंग्रेजी में वो रुचि नहीं दिखलाते और ये मेरे लिए निराशाजनक बात है। कैसे लिखेंगे, my students, my students don't show, don't show any interest, don't show any interest in English, ठीक है ना। मेरे स्टूडेंट है, आ, मेरे ही सब्जेक्ट में वो रुचि नहीं दिखलाते हैं। Much to my, much to my chagrin, और ये मेरे लिए कौन सी बात है, मेरे लिए ये कुढ़न वाली बात है, निराशाजनक बात है। मैं भी चाहता हूं कि यार अंग्रेजी के क्लास में कम से कम इंग्लिश तो पढ़ो, लेकिन ऐसा नहीं करते और ये मेरे लिए कुढ़न की बात हो जाती है। चलिए वर्ड नंबर हम लोग फोर में मूव करते हैं। चलिए देखते हैं कि वर्ड नंबर हमारा फोर क्या, डिस्क्रिमिनेट। वर्ड नंबर हमारा है डिस्क्रिमिनेट। चलिए डिस्क्रिमिनेट का अर्थ होता है भेदभाव करना। अगर आप डिस्क्रिमिनेट करते हैं तो आप भेदभाव करते हैं। चलिए बड़ा बात थोड़ा सीख लेते हैं, अपने साथ प्रीपोजिशन या अगेंस्ट लेगा, मतलब हम लोग क्या पढ़ाई करेंगे, डिस्क्रिमिनेट अगेंस्ट, है ना। इसका अगर सरल अगर हिंदी कहे तो भेदभाव करना। चलिए अब इसके लिए सिनोनिम्स क्या हो जाएंगे, थोड़े से सिनोनिम्स थोड़ा सा देख लेते हैं। इसका सिनोनिम्स हो जाएगा डिफरेंशिएट, इसका सिनोनिम्स हो जाएगा डिफरेंशिएट, ठीक है ना, डिस्टिंग्विश, इसका सिनोनिम्स हो जाएगा डिफरेंशिएट, डिस्टिंग्विश। चलिए और इसका हिंदी क्या हो जाएगा, भेदभाव करना, भेदभाव करना, ठीक है ना। चलिए अब इसका नाउन थोड़ा सा फॉर्म देखते हैं। हमको कहना केवल भेदभाव कहना है, तो इसका नाउन क्या हो जाएगा, डिस्क्रिमिनेशन। इसका नाउन जो हो जाएगा वो हो जाएगा डिस्क्रिमिनेशन। तो डिस्क्रिमिनेशन का हिंदी क्या हो जाएगा, भेदभाव हो जाएगा। चलिए हमें सेंटेंस बनाना है कि कंपनी उसके धर्म के आधार पर भेदभाव करती है, है ना। कंपनी कुछ लोगों के साथ भेदभाव करती है उनके धर्म के आधार पर, कंपनी कुछ ऐसा करती है। हम इसको कैसे सेंटेंस के तौर पर लिखेंगे, है ना। चलिए द कंपनी, द कंपनी, चलिए डिस्क्रिमिनेट, चलिए द कंपनी डिस्क्रिमिनेट, ठीक है ना। चलिए सम पीपल अगेंस्ट, या हम ऐसे भी लिख सकते हैं the company discriminated them, चलिए उनके साथ भेदभाव किया, ठीक है ना, द कंपनी डिस्क्रिमिनेटेड देम। या इस पर एक और थोड़ा सा सरल सेंटेंस बनाते हैं, थोड़ा सा सेंटेंस काफी टफ हो जाएगा। चलिए एक दूसरा सेंटेंस बनाते हैं। चलिए हम लिख सकते हैं स्कूल जो है, स्कूल किसी तरह का भेदभाव नहीं कर सकता है। हमको ऐसा कहना है स्टूडेंट से ना तो वो जेंडर के आधार पर, ना तो धर्म के आधार पर, किसी तरह के किसी आधार पर वो भेदभाव नहीं कर सकता। हमको सेंटेंस ऐसा बनाना है, हम कैसे लिखेंगे? चलिए हम लिख सकते हैं the school, the school is not allowed. एक सरल सेंटेंस देखते हैं, the school is not allowed to discriminate. चलिए, यानी कि इसका मतलब क्या है कि स्कूल किसी तरह का भेदभाव नहीं कर सकता है। चलिए हमको कहना है कि वो नस्लीय, हमको कहना है कि वो नस्लीय भेदभाव का शिकार है, नस्ल के आधार पर। आज ऑस्ट्रेलिया में, अमेरिका में, ब्रिटेन में भारतीय पीटे जाते हैं। क्यों पीटे जाते हैं? नस्ल का वहां भेदभाव चलता है, मतलब वो हम लोग काले हैं, वो अपने आप को गोरे समझते हैं, और इसी भेदभाव के आधार पर ये हिंसा की बातें होती है। हम कैसे लिख सकते हैं? देखिए तो they are, they are victim of, एक सरल सेंटेंस देखते हैं, दे आर विक्टिम ऑफ, ठीक है ना। चलिए racial discrimination, they are victim of racial discrimination. इसका हिंदी क्या हुआ कि वे नस्लीय, है ना, भेदभाव के शिकार हैं। चलिए ये तो डिस्क्रिमिनेशन हो गया। अब इसके एंटोनिम्स को थोड़ा सा यहीं पर थोड़ा सा देख लेते हैं। इसका एंटोनिम्स क्या होगा, है ना, भेदभाव करना, अलग अलग करना। इसका एंटोनिम्स होगा ना, मतलब कि उसको कंफ्यूज कर देना, है ना, उसको मतलब उलझा देना। अलग अलग करने का उल्टा क्या होगा, कंफ्यूज या कंफाउंड। चलिए इसका एंटोनिम्स क्या यहीं पर कर लेते हैं इसका एंटोनिम्स। चलिए इसका एंटोनिम्स क्या हो जाएगा, कंफ्यूज अथवा कंफाउंड, कंफ्यूज कंफाउंड। इसका हिंदी क्या निकल कर आएगा, इसका हिंदी निकल कर आएगा उलझा देना, इसका हिंदी निकल कर आएगा उलझा देना। ये वर्ड नंबर हमारा था फोर। अब वर्ड नंबर हम लोग फाइव की ओर मूव करते हैं। चलिए वर्ड नंबर देखते हैं कि फाइव क्या है। देखिए इफेक्ट आ गया। अब इस बार जो इफेक्ट है ना, इस लेसन में जो इफेक्ट दिया गया है एज ए वर्ब दिया गया है। अब यहाँ इफेक्ट वर्ब भी है, लेकिन इसका यूज वर्ब के रूप में ना के बराबर होता है। देखिए पहले इस चीज को समझिए, इफेक्ट के बारे में कोई कंफ्यूजन नहीं है। इफेक्ट का जो ज्यादा जो यूज होता है वो नाउन के तौर पर होता है। इफेक्ट एक नाउन वाला वर्ड है, पहले आप ऐसे समझिए, इफेक्ट एक वर्ब के रूप में तो यूज होता ही है, लेकिन बहुत कम। इफेक्ट का मूल रूप से नाउन के रूप में यूज होता है, इफेक्ट वर्ब भी है। तो देखिए इसका जब नाउन है तो इसका मतलब होता है प्रभावित करना, और इफेक्ट वर्ब का मतलब होता है ना कि कोई नियम कानून को ना प्रभाव में लाना। इसका हिंदी क्या हो जाएगा, प्रभाव में लाना, प्रभाव में लाना, किसी नियम कानून है ना को प्रभाव में लाना, तो ये इफेक्ट होता है। जैसे कि हमारा संविधान 26 जनवरी 1950 को प्रभाव में आया। अब ये वाक्य जो है ना वो इफेक्ट से बन जाएगा। हालांकि ये बहुत ही फॉर्मल ये वाक्य है और इससे अवॉइड किया जाना चाहिए, लेकिन चैप्टर क्या कर रहा है कि इफेक्ट को आप वर्ब की तरह यूज करो। तो जब वर्ब की तरह यूज करेंगे तो इसका हिंदी हो जाएगा प्रभाव में लाना, ठीक है ना, किसी नियम कानून को। चलिए अब इसके लिए सिनोनिम्स क्या लिख सकते हैं, इसका सिनोनिम्स लिख सकते हैं ब्रिंग अबाउट, इसका सिनोनिम लिख सकते हैं ब्रिंग अबाउट अथवा कॉज, ठीक है ना। चलिए, अगर हमको कहना है कि हमारा संविधान 1950 को प्रभाव में आया, ठीक है ना, इसको प्रभाव में लाया गया, कैसे लिखेंगे? आवर कॉन्स्टिट्यूशन, इसी चीज को कैसे लिखा जाए? Our constitution, our constitution was effected on our, ये पैसिव वॉइस में बना है। चलिए, जनवरी छ-, जनवरी 26 1950, तो ये इफेक्ट का यूज है एज ए वर्ब, लेकिन इसका यूज ज्यादातर नाउन के रूप में ही होता है, हमें ये समझना है। वर्ब के रूप में है वर्ड, लेकिन उसका यूज नहीं है। यूज क्या है? नाउन के रूप में। चलिए हम लोग बात को हम लोग आगे लेके चलते हैं। वर्ड नंबर 6 देखते हैं कि वर्ड नंबर हमारा 6 क्या कह रहा है। चलिए, वर्ड नंबर 6 बहुत इंपॉर्टेंट है, इलिसिट, बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए, इलिसिट का मतलब क्या होता है? अगर आप कोई चीज को इलिसिट करते हैं तो आप प्राप्त करते हैं। इलिसिट का मतलब प्राप्त करना, हासिल करना। क्या? कोई सूचना और किसी से कोई तरह का फीलिंग, जैसे किसी से सिंपैथी प्राप्त करना, किसी का सपोर्ट प्राप्त करना, किसी का रिस्पॉन्स प्राप्त करना, मतलब इलिसिट मतलब प्राप्त करना। सीधा सा इसका सिनोनिम्स क्या हो जाएगा? ऑब्टेन। इसका सीधा सा सिनोनिम्स हो जाएगा ऑब्टेन, हासिल करना, प्राप्त करना। चलिए, ब्रिंग आउट है ना, ब्रिंग आउट प्राप्त करना, हासिल करना। एक्सट्रैक्ट, अगर आप कोई चीज को अगर आप इलिसिट करते तो प्राप्त करते हैं, हासिल करते हैं, प्राप्त करना, पाना। लेकिन क्या, क्या प्राप्त करना? तो विशेष तौर पर कोई सूचना, विशेष तौर पर यह मामला है, विशेष तौर पर सूचना या किसी से कोई तरह का फीलिंग या कोई तरह का फीलिंग प्राप्त करना। चलिए, ये फीलिंग है। हमको कहना एक सेंटेंस बनाना है और इससे बेहतर आपको समझ में आ जाएगा। देखिएगा, पुलिस, सेंटेंस क्या है? पुलिस अपराधी से, अपराधी से कुछ भी नहीं, कुछ भी नहीं उगलवा सकी। चलिए, यहाँ उगलने का मतलब वोमिट नहीं है, उगलने का मतलब सूचना प्राप्त करने का सेंस है, ठीक है। चलिए, अब जब प्राप्त करने का सेंस है तो हम किस वर्ड का इस्तेमाल करेंगे? बेहतर वर्ड इलिसिट है। चलिए, इसको कैसे लिखेंगे? The police, the police could not, the police could not elicit anything, ठीक है ना, from the criminal, from the criminal. चलिए, ये हमारा सेंटेंस कंप्लीट हो गया। तो अगर आप कोई चीज को इलिसिट करते हैं तो आप उसे हासिल करते हैं, प्राप्त करते हैं। चलिए देखिए, अगर हमको कहना है कि वह लोगों से, लोगों से समर्थन ना पा सका, समर्थन नहीं पा सका। चलिए, मतलब लोग उसका समर्थन नहीं किए। चलिए, हमको ऐसा कहना है, हम कैसे लिखेंगे? ही फेल्ड टू, देखिए समर्थन ना पा सका मतलब असफल रहा। ही फेल्ड टू इलिसिट, प्राप्त करने के लिए क्या है? इलिसिट, ठीक है ना, सपोर्ट, ठीक है ना, फ्रॉम द पब्लिक, ठीक है ना। तो ये हमारा इलिसिट का इस्तेमाल रहा, ये हमारा इलिसिट का इस्तेमाल रहा। देखिए, वर्ड नंबर हम लोग 7 की ओर मूव करते हैं। ये वर्ड नंबर हमारा 6 था, वर्ड नंबर 7 की ओर आते हैं।
चलिए हमारा अगला वर्ड इलूसिव। देखिए इलूसिव का मतलब क्या होता है, यदि कोई चीज यदि इलूसिव है तो वो बचकर फरार हो गया है, हाथ नहीं आया है। कोई व्यक्ति, कोई चीज जो पकड़ से बाहर हो वो इलूसिव होता है, ठीक है ना। चलिए तो इलूसिव की सिनोनिम से हम क्या लिख सकते हैं, पहले इसका वन वर्ड के तौर पर देखते हैं। डिफिकल्ट टू, डिफिकल्ट टू, चलिए फाइंड या कैप्चर, फाइंड और कैप्चर, जिसे पकड़ पाना कठिन हो। आप ऐसे समझिए, यदि कोई चीज यदि इलूसिव है, कोई व्यक्ति इलूसिव है, यानी कि वो फरार है और उसे पकड़ पाना कठिन है, इसके लिए एक वर्ड हो जाएगा इवेसिव। इसका सरल अगर हिंदी कहें तो जो पकड़ना कठिन हो, जिसे पकड़ना कठिन हो, जिसे पकड़ना या प्राप्त करना कठिन हो, प्राप्त करना कठिन हो। चलिए कोई चीज ऐसा हो सकता है जिसे आप प्राप्त नहीं कर सकते, प्राप्त करना मुश्किल है। देखिए एक व्यक्ति है, कई बार इंटरव्यू में वो गया, जॉब की कई बार इंटरव्यू में गया, लेकिन जॉब उसके हाथ नहीं लगी, मतलब अब जॉब उसके लिए क्या बन गई, इलूसिव बन गई। जॉब उसके लिए क्या बन गई, इलूसिव बन गई। इलूसिव का मतलब क्या होता है, जिसे पकड़ पाना, जिसे प्राप्त कर पाना कठिन हो। चलिए अब इस पर सेंटेंस कैसे, इसको आ, कैसे डील करेंगे, ये ही फेल टू, या हम ऐसे लिख सकते हैं, देखिए तो सक्सेस, सक्सेस, ठीक है ना, रिमेन्ड, रिमेन्ड इलूसिव, ये इसका हिंदी क्या हुआ कि सफलता हाथ नहीं आई। ये किसी व्यक्ति के बारे में है, सफलता जो है हाथ नहीं आई। हो सकता है कि सच्चाई आपके हाथ नहीं लगे, ऐसा हो सकता है, ठीक है ना, ऐसा हो सकता है कि सच्चाई आपके हाथ नहीं लगे, हमको ऐसा कहना है। तो हम लिख सकते हैं the truth, the truth may prove, may prove elusive. हो सकता है सच्चाई आपके हाथ नहीं लगे, तो जिसे पकड़ पाना कठिन हो वो चीज इलूसिव होता है। चलिए वर्ड नंबर हम लोग एट की ओर मूव करते हैं, देखते हैं कि हमारा आठवां वर्ड क्या है। ये सारे वर्ड्स बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए वर्ड है इंटेल। चलिए वर्ड इंटेल, इंटेल का मतलब क्या होता है, देखिए यदि कोई चीज यदि इंटेल करता है, देखिए ये जो इलूसिव है ना ये एडजेक्टिव है। चलिए पिछला वाला भी देख लेते हैं, ये जो इलिसिट था वर्ब था, ठीक है ओके। चलिए इंटेल जो है ना ये वर्ब है। देखिए इंटेल का मतलब क्या होता है, किसी चीज को आवश्यक बना देना, जरूरी बना देना। यदि कोई चीज किसी चीज को इंटेल करता है यानी कि उसको जरूरी बना देता है, उसको आवश्यक बना देता है। चलिए इसका सिनोनिम्स क्या हो जाएगा, इसके सिनोनिम्स को थोड़ा सा देखते हैं। नेसेसिएट, नेसेसिएट है ना, कॉल फॉर है ना, डिमांड। इसका हिंदी क्या होता है, अगर आप कोई चीज है ना, अगर कोई चीज को इंटेल करता है, इसका मतलब है कि उसको आवश्यक बना देता है, उससे वो चीज मांग करता है। तो इसका सरल अगर हिंदी कहें तो आवश्यक बनाना, चलिए देखिए एक, अ, सेंटेंस इसे बेहतर समझा जा सकता है, ठीक है ना, सेंटेंस इसे बेहतर समझा जा सकता है। हमको कहना है कि पढ़ाने के काम में, पढ़ाने के काम में काफी मेहनत है। चलिए, पढ़ाना इतना आसान नहीं है, पढ़ाने के काम में काफी मेहनत। इसका मतलब है कि ये जो पढ़ाने का काम है ये किस चीज के लिए, ये किस चीज को जरूरी बना देता है, ये मेहनत को जरूरी बना देता है। यानी कि अगर आपको ये काम करना है तो आपको मेहनत करना होगा। पढ़ाने का काम क्या चीज डिमांड करता है, मेहनत डिमांड करता है। तो अगर कोई चीज किसी चीज को इंटेल करता है, यानी कि उसको वो आवश्यक बना देता है, उसको वो डिमांड करता है। हमको यही सेंटेंस बनाना है, कैसे लिखेंगे, द जॉब ऑफ टीचिंग, है ना। हमको क्या कहना है, पढ़ाने का काम, द जॉब ऑफ टीचिंग। चलिए, इंटेल्स, है ना, इंटेल्स, है ना, मच हार्ड वर्क। चलिए, तो ये हमारा सेंटेंस कंप्लीट रहा। चलिए हम लोग वर्ड नंबर, ये हमारा एट था, वर्ड नंबर हम लोग नाइन की ओर आते हैं, देखते हैं कि हमारा नाइन वर्ड क्या है। चलिए इसके बाद है फैलो। चलिए अब हम आगे चलते देखिए फैलो। देखिए फैलो जो यूज है ना, ये लैंड के साथ यूज होता है। फैलो का मतलब क्या होता है, वैसा भूमि जिस पर अभी खेती का काम नहीं स्टार्ट किया गया है। जैसे कि क्या होता है कि जब फसल काट लिया जाता है तो आ, खेत को साफ कर दिया जाता है, अब कुछ दिन के लिए ना खेत को छोड़ दिया जाता है ताकि भूमि जो है वो उर्वरता प्राप्त कर ले। तो वो भूमि जिस पर अभी खेती का काम नहीं स्टार्ट किया गया है, काम स्टार्ट करना बाकी है, उस भूमि को कहते हैं फैलो। तो फैलो अकेले नहीं आएगा, फैलो लैंड के साथ आएगा। इसका पेयर क्या है, इसका पेयर जो है ना फैलो लैंड, इसका जो पेयर है वो है फैलो लैंड। इसका फैलो लैंड का हिंदी अगर सरल अगर हिंदी कहे तो इसका हिंदी हो जाएगा परती भूमि, खाली भूमि जिस पर अभी खेती का काम स्टार्ट नहीं किया गया हो। चलिए अब इसके सिनोनिम्स को देखते हैं। फैलो तो एडजेक्टिव है ये, चलिए ये तो इतना समझ में आ रहा है। इसके सिनोनिम्स को थोड़ा सा देखा जाए। इसका सिनोनिम्स क्या हो जाएगा, अनकल्टिवेटेड। इसका सिनोनिम्स हो जाएगा अनकल्टिवेटेड। कोई चीज यदि अनकल्टिवेटेड है इसका मतलब है कि उस पर खेती का काम नहीं किया गया है, या हम कह सकते हैं अनसीडेड, जिस पर अभी बीज नहीं डाला गया हो। आप इसके लिए अगर सरल अगर हिंदी तो खाली भूमि, परती भूमि को कहते हैं फैलो, और फैलो का जब भी इस्तेमाल होगा तो लैंड के साथ होगा, ठीक है ना। चलिए ये वर्ड नंबर हम लोग नाइन की बात हो गई, वर्ड नंबर टेन की ओर मूव करते हैं। देखिए हमारा अगला वर्ड है हजार्डस, इसको पढ़ेंगे हजार्डस, इसका उच्चारण करेंगे हजार्डस। हजार्डस का मतलब क्या होता है, खतरनाक, जो सुरक्षित नहीं हो, जो खतरनाक हो। इसके लिए क्या इसका सिनोनिम्स हो जाएगा, इसका सिनोनिम्स हो जाएगा, ठीक है ना, डेंजरस। अगर सिंपल भाषा में बात करें तो डेंजरस, अनसेफ। चलिए अब इसका एंटोनिम्स क्या हो जाएगा, सुरक्षित हो जाएगा, ठीक है ना। इसका एंटोनिम्स क्या हो जाएगा, सेफ, सिक्योर, ठीक है ना। इसका जो एंटोनिम्स होगा सेफ, सिक्योर, और इसका हिंदी हो जाएगा सुरक्षित।
तो चलिए, कोई चीज यदि, यदि हजार्डस है तो इसका मतलब क्या है, वो खतरनाक है। जैसे कि हमको कहना है, देखिए एक खासतौर पर हेल्थ के लिए ज्यादातर आते हैं, ठीक है ना। देखिए हमको कहना है कि आर्सेनिक एक खतरनाक पदार्थ है, हमको ऐसा कहना है। इसको कैसे कहेंगे, है ना, हेल्थ के लिए तो खतरनाक है ही आर्सेनिक, इसको कैसे कहेंगे, आर्सेनिक, ठीक है ना, इज अ डेंजरस, इसको कैसे लिखेंगे, आर्सेनिक इज डेंजरस। और डेंजरस के तौर अगर जगह पर थोड़ा सा स्मार्ट वर्ड लिखना है तो क्या लिखेंगे, हजार्डस। क्या लिखेंगे, हजार्डस। चलिए ये हमारा पूरा सेंटेंस कंप्लीट हो गया है ना, कि arsenic is a hazardous substance. चलिए देखिए अब कुछ खतरनाक रसायन भी होते हैं, कुछ खतरनाक रसायन भी होते हैं, ठीक है ना, जिसको केवल अगर सांस लीजिएगा तो मर जाइएगा, अगर उसके धुआं को अगर आप सांस ले लीजिएगा तो मर जाइएगा। हम लिख सकते हैं कि there are, there are some certain, there are some certain hazardous chemical, ठीक है ना, ये कुछ ऐसे खतरनाक, ठीक है ना, रसायन है। चलिए देयर आर सम, कैसे लिखा हूं, certain hazardous chemical that can kill you, that can, that can kill you, ठीक है ना, ओनली बाय, ओनली बाय, है ना, इनहेलेशन, ओनली बाय इनहेलेशन, यानी कि केवल अगर आप उसको सांस लीजिएगा ना तो मर जाइएगा, ठीक है ना, जो कि आपको मार सकता है सिर्फ सांस लेने से। इनहेल, इनहेल का मतलब होता है ना अंदर लेना, ठीक है ना, इनहेल का मतलब होता है अंदर लेना। चलिए तो ये हमारा सेंटेंस रहा। अब हम लोग वर्ड नंबर 11 की ओर मूव करते हैं, देखते हैं कि वर्ड नंबर हमारा ग्यारहवां क्या है। चलिए देखिए बहुत अच्छा वर्ड है, बहुत टॉप क्लास का वर्ड है इलिसिट। इलिसिट का मतलब क्या होता है, गैर कानूनी। यदि कोई चीज अगर इलिसिट है तो वो गैर कानूनी है। चलिए देखिए ये जो इलिसिट है और ये इलिसिट, ये बहुत ही कंफ्यूजेबल वर्ड है और ये एग्जाम्स में अक्सर पूछता है, जहां जरूरत है इसका तो दे देता है ये। आपको समझना होगा कि वहां जरूरत किसका है, वहां प्राप्त करने का हिंदी निकल रहा है कि उसका हिंदी गैर कानूनी निकल रहा है। यदि वाक्य में यदि अर्थ निकले गैर कानूनी तो हम इस इलिसिट का प्रयोग करेंगे, अगर वाक्य में अर्थ निकले प्राप्त करना तो हम इस इलिसिट का इस्तेमाल करेंगे। चलिए ये इलिसिट पार्ट ऑफ स्पीच में क्या एडजेक्टिव है, पहले देख लेते हैं इसका सिनोनिम्स। अनलॉफुल, यदि कोई चीज यदि इलिसिट है यानी कि वो अनलॉफुल है, वो इलीगल है, वो इलीगल है, वो इलेजिटिमेट है। चलिए वो इलेजिटिमेट है मतलब अवैध, इसको सिंपल भाषा में कहें अवैध गैर कानूनी, इसको सिंपल भाषा में कहें तो अवैध गैर कानूनी। चलिए हमको कहना है कि इलिसिट, देखिए अब इलिसिट ड्रग्स होते हैं, गैर कानूनी ड्रग, जैसे कि अफीम बेचना, गांजा बेचना, ये सब ड्रग के अंतर्गत आते हैं। और ये सब कौन से ड्रग है, इलिसिट ड्रग है, ठीक है ना। चलिए तो इस पर बहुत सारे सेंटेंस बन सकते हैं। चलिए हम कैसे लिखेंगे, फ्रेज के तौर पर कैसे लिखेंगे, इलिसिट, इलिसिट ड्रग। और देखिए और एक होता है ना इलिसिट अफेयर्स होता है, अवैध जो, अ, अ, किसी के साथ अफेयर होता है ना, तो उसके लिए वर्ड है इलिसिट अफेयर, यही इसका पेयर है। चलिए वर्ड नंबर हम लोग अब इसके एंटोनिम्स के बारे में बात करना है, तो एंटोनिम्स हम आराम से बात कर सकते हैं। इसका एंटोनिम्स क्या हो जाएगा? लाफुल, जो कानूनन सही हो। इसका एंटोनिम्स क्या हो जाएगा? लाफुल, जो कानूनन सही हो। चलिए लीगल, तो आप इसको, आप इसका जो सरल शब्द लिख सकते हैं वैध या जायज। चलिए अब हम लोग वर्ड नंबर 12 की ओर मूव करते देखते हैं कि बारहवां वर्ड हमारा कौन सा है। चलिए बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है लीजेंडरी। लीजेंडरी का मतलब क्या होता है? बहुत प्रसिद्ध व्यक्ति को ना लीजेंडरी कहते हैं, बहुत ही प्रसिद्ध व्यक्ति को ना लीजेंडरी कहा जाता है। तो लीजेंडरी का सिनोनिम्स क्या हो जाएगा? इसका सिनोनिम्स हो जाएगा फेमस। चलिए अक्लेम्ड, इसका सिनोनिम्स हो जाएगा फेमस, अक्लेम्ड। चलिए और इसका हिंदी हो जाएगा प्रसिद्ध। बहुत प्रसिद्ध को ना हम लोग लीजेंडरी कहते हैं, बहुत प्रसिद्ध को ना लीजेंडरी कहते हैं। चलिए इसका एंटोनिम्स क्या हो जाएगा? इसका एंटोनिम्स हो जाएगा अननोन, अज्ञात, अनजान। इसका एंटोनिम्स क्या हो जाएगा? अज्ञात, अनजान। चलिए अब सेंटेंस इसे बेहतर समझा जा सकता है। हमको कहना है कि माराडोना एक बहुत ही प्रसिद्ध फुटबॉल के खिलाड़ी थे, हमको ऐसा कहना है। कैसे इसको लिखेंगे? माराडोना ये अर्जेंटीना, अर्जेंटीना के खिलाड़ी थे। Maradona was a legendary player, है ना, माराडोना वाज ए लीजेंडरी। चलिए एक ही में इसको कंबाइन करके बना देते हैं फुटबॉल प्लेयर, ठीक है ना। Maradona was a legendary football player of Argentina, of Argentina. इसका हिंदी क्या निकल कर आएगा? इसका हिंदी निकल कर आएगा कि माराडोना अर्जेंटीना के एक बहुत ही प्रसिद्ध खिलाड़ी थे। चलिए ये तो वर्ड हमारा लीजेंडरी रहा। हम लोग बात को हम लोग आगे लेके चलते हैं वर्ड नंबर 13। वर्ड नंबर हमारा 13 क्या है? लुडिक्रस। देखिए यदि कोई चीज यदि लुडिक्रस है तो वह हास्यास्पद है, है ना, जिस पर हंसी आ जाए, मूर्ख, मूर्खता से भरा हुआ। लुडिक्रस का मतलब क्या है? तो मूर्खता से भरा हुआ, है ना। चलिए इसका सिनोनिम्स देखते हैं। इसका सिनोनिम्स क्या हो जाएगा? फुलिश, फुलिश, क्रेजी, ठीक है ना, फुलिश, क्रेजी, रिडिकुलस, है ना, फुलिश, क्रेजी, रिडिकुलस। और अगर इसका हिंदी कहें तो बेतुका, मूर्खता से भरा हुआ, मूर्खता से भरा हुआ। चलिए अब जैसे कि किसी के पास बेतुका एक, एक मूर्ख उसके पास आइडिया आया है, पैसा कैसे कमाया जाए ना, इसके पास एक मूर्ख आइडिया है। तो अब इस चलिए हमको इसको कैसे लिखना है, हमको कहना है कि एक मूर्ख विचार लेकर आया है, हास्यास्पद विचार लेकर आया है। वो कैसा विचार होगा? लुडिक्रस। इसका पेयर कैसे चलेगा? लुडिक्रस आइडिया, लुडिक्रस थॉट। चलिए देखते हैं लुडिक्रस स्टेटमेंट। चलिए तो ये सब पेयर हैं लुडिक्रस के साथ, ठीक है ना। कोई व्यक्ति का लुडिक्रस आइडिया हो सकता है, उसके विचार लुडिक्रस हो सकते हैं, मतलब मूर्खता से भरा हुआ, उसका कोई बयानबाजी हो सकता है मूर्खता से भरा हुआ। चलिए ये तो लुडिक्रस है। अब लुडिक्रस का हम लोग, अ, एंटो कर लेते हैं यहीं पर अगर जगह है तो। चलिए इसका एंटो क्या हो जाएगा? सीरियस, गंभीर, है ना। इसका एंटो जो हो जाएगा वो हो जाएगा सीरियस, गंभीर। चलिए हम लोग बात को आगे लेके चलते हैं। वर्ड नंबर 14, ये लुडिक्रस बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है ना। लुडिक्रस का मतलब क्या होता है? जो चीज मूर्खता से भरा हो, बेतुका होता है और इस पर हंसी आती है ना। ऐसे वर्ड के लिए एक और बहुत इंपॉर्टेंट है हिंदी, हास्यास्पद। हास्यास्पद क्या होता है? जिस पर हंसी आ जाए उसकी मूर्खता की वजह से, ठीक है ना। चलिए वो लुडिक्रस होता है। अगला हमारा वर्ड है मर्सिनरी। देखिए मर्सिनरी का मतलब क्या होता है? मर्सिनरी का दो मतलब है, मर्सिनरी नाउन भी है और मर्सिनरी एडजेक्टिव भी है। थोड़ा सा इसको समझा जाए। मशीनरी दो तरह से इस्तेमाल होता है, मशीनरी जो है वो नाउन भी है और मशीनरी एडजेक्टिव भी है। मशीनरी, अगर कोई व्यक्ति मशीनरी है यानी कि कुछ भी करेगा तो पैसा के लिए करेगा, है ना। इसको कुछ भी करेगा तो पैसा के लिए करेगा। अगर कोई व्यक्ति अगर मशीनरी है, सेना वगैरह में भर्ती हो जाते हैं, देखिएगा पाकिस्तान अक्सर पाकिस्तानी मामलों में ना मशीनरी इस्तेमाल होता है। सरल भाषा में कहे तो इसका हिंदी होता है भाड़े के टट्टू, भाड़े के टट्टू। देखिए इसका सरल हिंदी है, है ना। जो पैसा लेकर काम करे वो मर्सिनरी होते हैं। ये जितने पत्थरबाज हैं कश्मीर में जो कि आ, क्या करते हैं, पैसा लेते हैं और पत्थर चलाते हैं, तो ये क्या है, मर्सिनरी है। चलिए अब एडजेक्टिव के तौर पर मशीनरी को देखते हैं। तो मशीनरी का मतलब होता है लालची, है ना, कि इसके दिमाग में केवल पैसा वाली ही बात है, मनी माइंडेड, आप इसको समझिए। चलिए इसका हम लोग मुख्य पढ़ाई हम लोग एडजेक्टिव का करेंगे। तो इसका सिनोनिम्स क्या हो जाएगा? ग्रीडी, ग्रीडी, या इसको सिंपल वर्ड में कहें तो मनी माइंडेड, है ना, मनी माइंडेड। यदि कोई व्यक्ति है हमेशा पैसे के बारे में सोचता है तो वो मर्सिनरी है। जैसे कि अब आज के डेट में आप एक वकील के पास चले जाइए, आप चले गए ना, दो शब्द बात कर ली तो पैसा भरवा लेगा। डॉक्टर के पास चले जाइए, डॉक्टर केवल आपको केवल बस डॉक्टर के सामने बैठ जाइएगा तो पैसा दे दीजिएगा, बात करना तो दूर की बात है, केवल बैठने का भी पैसा लगेगा। अब वो डॉक्टर कौन से डॉक्टर होंगे? मर्सिनरी। वो वकील कौन सा वकील होगा? लायर। सभी के साथ ऐसी बातें नहीं है, लेकिन कुछ के साथ तो जरूर है। केवल अगर आप उनका चेहरा देख लीजिएगा तो पैसा ले लेंगे। चलिए तो अब ऐसे लोगों को क्या कहेंगे? मर्सिनरी कहेंगे, जो कि बिल्कुल मनी माइंडेड होते हैं। इसको हम तोड़ के कैसे लिखेंगे? चलिए मर्सिनरी लायर, यानी कि आप उसको लालची कहिए, मर्सिनरी लायर, ठीक है ना, मर्सिनरी डॉक्टर। ऐसा कोई भी व्यक्ति हो सकता है, ऐसा नहीं कि डॉक्टर और लायर के लिए ही है, ऐसा कोई भी हो सकता है जो हर काम पैसे के लिए करे। चलिए ये तो हमारा ये 14 नंबर हो गया। वर्ड नंबर आते हैं 15 में। चलिए एक बहुत बढ़िया वर्ड है नीदर। नीदर का मतलब एकदम बॉटम में चले जाइए आप, है ना। नीदर का, नीदर नाउन है और नीदर का सिनोनिम्स क्या हो जाएगा? बॉटम, नीदर का सिनोनिम्स हो जाएगा बॉटम, है ना। चलिए इसका मतलब आप देखिए नीदर का यूज कैसे होता है, इसके यूज को समझा जाए। इसका सिनोनिम्स ये बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है। नीदर का यूज कैसे होता है, मेन इसके यूज को ही देखा जाए। देखिए माना जाता है कि पृथ्वी के नीचे भी एक दुनिया है, है ना, पृथ्वी के नीचे भी एक दुनिया है। नीदर का मतलब आप समझिए नीचे, पृथ्वी के नीचे भी एक दुनिया है। देखिए इसका यूज मैं बता रहा हूं, नीदर वर्ल्ड जैसे तैसे इस्तेमाल नहीं होता है, नीदर वर्ल्ड या नीदर रीजन, है ना। नीचे का भी एक दुनिया है, नीचे में भी एक दुनिया माना जाता है। इस दुनिया को कहते हैं पाताल। देखिए पाताल का अंग्रेजी क्या है, पाताल कहाँ होता है, जमीन के नीचे होता है, एक नीचे की दुनिया है पाताल। और इस पाताल का अंग्रेजी क्या हो जाएगा, नीदर वर्ल्ड, ठीक है ना। पाताल का अंग्रेजी क्या हो जाएगा, नीदर वर्ल्ड। चलिए वर्ड नंबर हम लोग 16 की ओर मूव करते हैं, देखते हैं कि सोलहवां वर्ड हमारा बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है। हमारा 16 वर्ड बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है, वर्ड है ओडियस। देखिए ओडियस का मतलब क्या होता है, ओडियस पार्ट ऑफ स्पीच से एडजेक्टिव है। ओडियस का मतलब क्या होता है ना, जो आपके अंदर घृणा पैदा कर दे। कोई चीज यदि ओडियस है तो आपके अंदर वो घृणा पैदा कर देगा, बस आप ऐसे समझिए। कॉजिंग हेट्रेड, इसको तोड़ के लिखे तो क्या लिखेंगे, कॉजिंग हेट्रेड। वो चीज ऐसा है ना कि आपके अंदर घृणा पैदा करेगा। अब इसके लिए सिनोनिम से अगर बात करें तो रिपल्सिव, डिस्गस्टिंग, डिस्गस्टिंग, ठीक है ना। चलिए अगर सरल अगर इसका हिंदी लिखे तो इसका हिंदी है घिनौना, उसका हिंदी है घिनौना, बेहद खराब, बेहद खराब। चलिए अब थोड़ा सा इसे सेंटेंस बनाते हैं। देखिए लोग उससे घृणा करते हैं, उसका बॉडी बहुत ही खराब महकता है, उसका बॉडी बहुत ही खराब महकता है, इसी वजह से लोग उसे घृणा करते हैं। हमको ऐसा कहना है कि उसके बदबूदार शरीर के वजह से लोग उसे घृणा करते हैं। कैसे लिखेंगे, पीपल हेट हिम। थोड़ा सा इस चीज को देखा जाए, कैसे लिखेंगे, पीपल हेट हिम, लोग उसे घृणा करते हैं because of his, because of his odious body, because of his odious body. चलिए हमको कहना है कि उसने एक बेहद ही घिनौना काम किया है, उसने एक बहुत ही घिनौना काम किया। इसको कैसे लिखेंगे, he has committed, he has committed, ठीक है ना। चलिए an odious crime, he has committed an odious crime, उसने एक बहुत ही घिनौना अपराध किया है। तो चलिए कोई चीज यदि ओडियस है इसका मतलब वो घिनौना है। इसका एंटोनिम्स क्या हो जाएगा, सुखद, जो अच्छा लगे। इसका एंटोनिम्स हो जाएगा प्लीजेंट, इसका एंटोनिम्स हो जाएगा प्लीजेंट, और प्लीजेंट का अगर हिंदी कहें तो इसका हिंदी हो जाएगा सुखद। चलिए वर्ड नंबर आते हैं 17 की ओर, देखते हैं कि हमारा वर्ड नंबर 17 क्या है। ये ओडियस बहुत ही अच्छा वर्ड है और आपको ये बार बार ये प्रीवियस ईयर में ना बहुत बार पूछे जा चुके हैं। ओडियस जैसा वर्ड है ना कई बार पूछा जा चुका है। चलिए हमारा अगला वर्ड है प्रोविजनल। ये बहुत भी, ये भी बहुत बढ़िया वर्ड है। ये VOLUME 2 के लेसन 4 ना जबरदस्त वर्ड लेकर आपके लिए आया है। प्रोविजनल का मतलब होता है अस्थाई। यदि कोई चीज यदि प्रोविजनल है यानी कि वो परमानेंट नहीं है, चलिए, तो इसका क्या साइन होगा? इसका साइन होगा टेम्पोररी, इसका साइन होगा टेम्पोररी, इंटरिम, ठीक है ना, इसका साइन होगा टेम्पोररी, इंटरिम। अगर अगर हिंदी कहा जाए तो इसका हिंदी हो जाएगा अस्थाई। देखिए आपको क्या, आपको सर्टिफिकेट पहले मिलता है, पहले मिलता है प्रोविजनल, और कुछ साल के बाद मिलता है ओरिजिनल। तो जब तक आपका ओरिजिनल नहीं मिल जाता प्रोविजनल काम करेगा, लेकिन जो ही आप ओरिजिनल प्राप्त कर लेते हैं तो प्रोविजनल का वैल्यू खत्म, यानी कि प्रोविजनल कुछ समय के लिए होता है, हमेशा के लिए नहीं होता है। यदि कहा जाए कि प्रोविजनल डेटा, अगर कहा जाए अस्थायी आंकड़ा निकला है, सरकार अगर कोई आंकड़ा देती है तो पहले पहले वो अस्थायी आंकड़ा देती है, बाद में वो फिर परमानेंट आंकड़ा आता है। चलिए इसका एंटो क्या हो जाएगा, परमानेंट या डिफिनिट। इसका एंटो हो जाएगा परमानेंट या डिफिनिट। चलिए तो इसका हिंदी हो जाएगा अस्थाई, सॉरी इसका जो हिंदी हो जाएगा वो हो जाएगा अस्थाई। चलिए हमको कहना है कि देखिए अब प्रोविजनल का इस्तेमाल कैसे कैसे होता है। प्रोविजनल गवर्नमेंट, अस्थायी सरकार बनता है। भारत में भी एक अस्थायी सरकार बना था, प्रोविजनल गवर्नमेंट, प्रोविजनल डेटा, ये सब प्रोविजनल के पेयर हैं, ठीक है। चलिए वर्ड नंबर हम लोग लेके चलते हैं, ये वर्ड नंबर 17 था, वर्ड नंबर 18 में हम लोग हैं। देखते हैं कि हमारा वर्ड नंबर 18 क्या है। प्रोविजनल के बाद हमारा अगला वर्ड टमल्चुअस, बहुत ही अच्छा वर्ड है ये, टमल्चुअस बहुत ही अच्छा वर्ड है। चलिए टमल्चुअस का मतलब क्या होता है, है ना, शोर शराबा से भरा हुआ, लेकिन welcome, स्वागत के लिए। वो स्वागत है जिसमें किसी व्यक्ति का आप स्वागत करते गर्मजोशी से। देखिए गर्मजोशी से किया गया स्वागत का अंग्रेजी यही है, अगर हमको कहना है गर्मजोशी से किया गया स्वागत, आप किसी का स्वागत करते, किसी का भी स्वागत करता है एकदम गर्मजोशी से, तो इसका अंग्रेजी कैसे बनेगा, गर्मजोशी से किया गया स्वागत, टमल्चुअस वेलकम। देखिए यही इसका पेयर भी है, यही इसका पेयर भी है, टमल्चुअस वेलकम अथवा टमल्चुअस रिसेप्शन। रिसेप्शन का भी अर्थ स्वागत होता है। तो यदि कोई चीज अगर टमल्चुअस है यानी कि वो शोर शराबा के साथ है स्वागत के मामलों में। चलिए इसका सिनोनिम्स क्या हो जाएगा, इसके सिनोनिम्स को थोड़ा सा देखते हैं। चलिए इसका सिनोनिम्स हो जाएगा नॉइजी, क्लैमरस, है ना, थंडरस, इसके ये सब सिनोनिम्स हो जाएंगे। और इसका मतलब है कि मतलब कि नॉइजी क्लैमरस का मतलब है हंगामा के साथ, लेकिन हंगामा के साथ क्या स्वागत, हंगामापूर्ण, लेकिन स्वागत के सेंस में। चलिए वर्ड नंबर हम लोग इसका एंटोनिम्स क्या हो जाएगा, क्वाइट या पीस, शांत। इसका एंटोनिम्स हो जाएगा क्वाइट अथवा काम, और इसका हिंदी हो जाएगा शांत। चलिए वर्ड नंबर हम लोग 19 की ओर आते हैं। हमारा वर्ड अजर्प, हमारा अगला वर्ड अजर्प। अजर्प का मतलब क्या होता है, छीन लेना, हथिया लेना, हड़प लेना, खासतौर पर सिंहासन, ठीक है ना, खासतौर पर सिंहासन। चलिए इसका सिनोनिम्स देख लेते हैं। इसका सिनोनिम्स क्या हो जाएगा, सीज, बढ़िया वर्ड है सीज। अगर आपको टेक ओवर, टेक ओवर इसका हिंदी अगर कहें तो इसका हिंदी होता है हड़प लेना, और विशेष तौर पर क्या, सिंहासन, सॉरी इसका जो हिंदी हो जाएगा वो हो जाएगा हड़प लेना। अगर आप कोई चीज को अजर्व करते हैं तो आप उसको हड़प लेते हैं। सेंटेंस ही से बेहतर समझा जा सकता है। चलिए हमको कहना है कि राजा की हत्या कर दिया गया, राजा की हत्या कर दिया गया और उसका सिंहासन हड़प लिया गया, एवं उसका सिंहासन, ठीक है ना, हड़प लिया गया। चलिए इससे देखते हैं कि इसे कैसे सेंटेंस बनेगा। राजा का हत्या कर दिया गया और उसका सिंहासन हड़प लिया गया। पहले चलिए राजा का हत्या कर दिया गया, पहले इतना भाग उठाते हैं। The king was, the king was assassinated. देखिए एसासिनेटेड का मतलब होता है हत्या करना। The king was assassinated and his throne, और उसका सिंहासन, एंड हिज थ्रोन, ये भी तो पैसिव से बनेगा ना। वाज हड़पने के लिए क्या वर्ड हम लोग लेके चले, अजर्प्ड। चलिए ये हमारा सेंटेंस कंप्लीट रहा। तो अजर्प का मतलब होता है हड़प लेना, छीन लेना, खासतौर पर सिंहासन। चलिए वर्ड नंबर हम लोग चलते ट्वेंटी की ओर, वेस्टिज। चलिए वेस्टिज का मतलब क्या होता है, देखिए किसी चीज, कोई चीज, पुराना चीज का जो अवशेष होता है ना, वो वेस्टिज कहलाता है। तो वेस्टिज का साइन आप लिख सकते हैं रिमनेंट, रेलिक, रिमनेंट, रेलिक। चलिए और इसका अगर हिंदी कहा जाए तो इसका हिंदी है अवशेष। तो बच्चों आज के हमारा वीडियो सेशन में बात इतना ही रहा। हम लोग ये, अ, लेसन फोर में जो भी वर्ड्स है उसमें सारे इंपॉर्टेंट वर्ड्स को हम लोगों ने देखा है। ये वर्ड्स आपको बार-बार देखने को मिलेंगे अगर आप प्रीवियस पेपर बनाते हैं या आप आगे के एग्जाम्स की तैयारी करते हैं तो ये वर्ड्स एकदम आना ही आना है। इसमें इस पर किया गया मेहनत कभी बेकार नहीं होगा। ये वीडियो सेशन कैसा रहा आप अपने ओपिनियन को जरूर दें। हमारा आगे का वीडियो जारी रहेगा, फिर हम लोग HARDWICK के अदर चैप्टर्स को लेकर आएंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।